Hello everyone, welcome to Class Series। और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है, a dealer buys a product at rupees 1920, he sells at a discount of 20%, still he gets the profit of 20%, what is the selling price of that product. सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला है, अ डीलर, एक डीलर है जो कि बाय करता है एक प्रोडक्ट को, बाय अ प्रोडक्ट, कितने में बाय करता है, कॉस्ट प्राइस कितना है, रुपीज़ 1920, 1920, ठीक है। He sells at a discount of 20%, मतलब जो उसमें बाय करता है उस, उसी बाइंग प्राइस में 20% डिस्काउंट देता है और साथ में उसको कितना प्रॉफिट मिलता है, 20% प्रॉफिट भी मिलता है उसको। Then what is the selling price of the product, हमको बेसिकली फाइंड आउट करना है कि मतलब उसका सेलिंग प्राइस कितना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम आंसर में लिखेंगे अपना कॉस्ट प्राइस कितना है प्रोडक्ट का, 1920, ये अपना कॉस्ट प्राइस दे रखा है। अब यहाँ पे कितना बोला है, अगर कॉस्ट प्राइस 100 होगा तो फिर सेलिंग प्राइस कितना होगा, उसको कितना प्रॉफिट मिलता है, 20% का प्रॉफिट मिलता है। तो मतलब अपन अज्यूम कर लेंगे ये, अ, ये जो कॉस्ट प्राइस है ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है, हम पहले यहाँ पे, अ, अज्यूम करके करते हैं, let the cost price be 100, ठीक है। अगर कॉस्ट प्राइस 100 होता है तो मतलब सेलिंग प्राइस कितना होगा, उसको कितना गेन, गेन हो रहा है, 20% गेन हो रहा है, ठीक है। तो ये, ये हो जाएगा 100 प्लस 20% ऑफ 100 कितना होता है, 20, ये हो जाएगा 120, ठीक है। अब देखो कॉस्ट प्राइस 100 हो गया, सेलिंग प्राइस 120 हो गया, लेकिन उससे कितने में बेचा, मार्केट प्राइस एमआरपी कितनी थी, मार्केट प्राइस हो जाएगी 150। कैसे आई 150, मैं समझाता हूँ। अगर आप 150 में 20% डिस्काउंट देंगे, ठीक है, तो 150 इंटू 20% कितना निकलेगा, 30 रुपीज़ मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप 150 माइनस 30 करोगे तो कितना निकलेगा, 30 निकलेगा। तो मतलब सॉरी 150 माइनस 30 करोगे तो 120 निकलेगा, जो कि हो गया आपका सेलिंग प्राइस हो गया, ठीक है। ये आपका सेलिंग प्राइस हो गया, आपने 120 के अंदर बेचा है, मतलब आपने बेसिकली एमआरपी रखी थी 150 रुपीज़ की और साथ में आपने 30 रुपीज़ का डिस्काउंट दिया और 120 में बेचा, लेकिन आप खरीद के कितने लाए में, क-, क-, लेकिन आप खरीद के कितने में लाए थे, 100 में लाए थे, और आपका प्रॉफिट कितना हुआ, 20 रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ, मतलब 20% हुआ, ठीक है। ये एक सिनेरियो था इसका। तो अब हम डायरेक्टली कर सकते हैं, ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। सेलिंग प्राइस कितना है, 120 डिवाइड बाय कॉस्ट प्राइस कितना है, 100 into according to question cost price कितना है, 1920, ठीक है। अब हम इसको आगे करेंगे, हमको कितना मिलेगा, बेसिकली ये हो जाएगा 1.2। सो ये 1.2 इंटू 1920, 1920 कितना मिलेगा, 2304। तो उसका जो सेलिंग प्राइस था, re-, real selling price according to question, तो वो कितना था, 2304 रुपीज़, ठीक है। So this is your answer.